दोस्तों किसी के भी मन की बातें जानने के लिए तीन तरीके होते हैं, लेकिन इन तीनों तरीकों को समझना अतियावश्यक है। यदि आप इन तीनों तरीकों को समझ लेते हैं, तो आप किसी के भी मन की बातें बड़ी ही आसानी से जान सकते हैं, समझ सकते हैं। तो चलिए, इसे एक बुद्ध कहानी के माध्यम से समझते हैं कि किस तरह से आप दूसरों की मन की बातें जान सकते हैं, समझ सकते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक छोटा सा गाव था, उस गाव में दो भाई रहा करते थे। बड़ा भाई अंधा था, जिस कारण वो हमेशा घर पर ही बैठा रहता था, और छोटा भाई खेती किया करता था, लेकिन खेतों में अधिक जानवर आने से पूरी फसले नश्ट हो जाती थी, जिस कारण छोटा भाई बहुत परेशान हो चुका था, तभी उसे एक तरकीब स जी, एक दिन उसने सोचा, खेतों में से इन जानवर को भगाने के लिए क्यों ना मैं अपने बड़े भाई की मदद लू, वैसे भी बड़े भाईया अंधे हैं, अगर वो खेत में बैठे रहेंगे और जानवरों की आहट आने पर, वो उन्हें जोर से चिल्ला कर भगा सकत हैं, इसलिए उन्हें मैं खेत में बिठा देता हूँ, ये सब सोच विचार करने के बाद उसने अपने खेत में ही एक छोटी सी जोपडी तयार की, और अपने अंधे भाई को उस खेत में बिठा दिया, और उनसे कहा, भाईया, यदि कोई जानवर की आहट आपको सुनाई तो आप जोर-जोर से चिलाना, ये सुनकर वो जानवर यहां से भाग जाएंगे और हमारी फसले नश्ट होने से बच जाएगी, बड़ा भाई अपने छोटे भाई की बात मान लेता है, और वो उस दिन से खेत में ही रहना शुरू कर देता है, जब भी किसी जानवर की हिरन भागता हुआ आता है, और वह खेत के बांध को तोड़ कर वहां से भाग गया, लेकिन उसी हिरन का पीछा करते हुए, एक राजा भी उस खेत में आ पहुचा, तभी राजा की नजर उस अंधे भाई पर पढ़ती है, राजा उस व्यक्ति से कहता है, देखो मैं यहां पर एक जानवर का पीछा करते हुए आया हूँ, क्या तुमने उस जानवर को यहां पर देखा है, इस पर वो व्यक्ति कहता है, हे राजन, मैं तो अंधा हूँ, मैं भला किसी जानवर को कैसे देख सकता हूँ, लेकिन मैं आपको इतना जरूर बता सकता हूँ कि जो जानवर मेरे खेतों से होकर भागा है वो आपके लायक नहीं है आप उसके पीछे अपना समय यूँ ही व्यस्त कर रहे है राजा उस अंधे व्यक्ति की बात सुनकर बड़ा अचरज में पड़ गया वो ये सोचने लगा कि आखिर ये तो अंधा है फिर इसे कैसे पता कि जिस हिरन को मैं तलाश रहा हूँ वह हिरन मेरे लायक है ही नहीं ये अंधा व्यक्ति मुझे कैसे बता सकता है तभी राजा उस अंधे व्यक्ति से कहता है कहीं तुम मुझसे जूट तो नहीं कह रहे एक तरफ तुम ये कहते हो कि तुम अंधे हो और दूसरी तरफ तुम ये भी कह रहे हो कि जो जानवर यहां से भागा है वो मेरे लायक नहीं है। इस पर वो अंधा व्यक्ति कहता है हे राजन जिसे आप एक हिरन समझ रहे हैं असल में वो एक हिरन नहीं है बलकि एक हिरनी है और वो भी गर्भवती है और जहां तक मुझे ज्यान है। और इसी कारण मैं आप से ये कह रहा हूँ कि वो हिरनी आपके लायक नहीं है आप उसके पीछे अपना समय व्यर्थ ना करें। यह सुनकर राजा और भी अचरज में पढ़ गया वो ये सोचने लगा कि आखिर ये अंधा आदमी ये कैसे जान सकता है कि वो हिरनी है और गर्भवती है। राजा कुछ देर सोच विचार करने के बाद अपने सेनापती से कहता है सेनापती जी मुझे वो जानवर जिन्दा चाहिए क्योंकि मुझे यह पता करना है क्या वो हिरनी है और क्या वो गर्भवती है। बढ़ चलता है और कुछ देर बाद जब वह वापस लौट कर आता है तो वह राजा को कहता है हे राजन इस अंधे आदमी ने जो भी बातें कहीं है वो बिलकुल सही है वो एक हिरनी ही है और वह गर्भवती भी है। आखिर इसे यह कैसे पता चला ऐसे कई सारे प्रशन अब राजा के मन में उमड़ने लगे। अब राजा ने यह ठान लिया था कि मुझे इस बात की तहह तक पहुँचना ही है कि आखिर ये अंधा आदमी कैसे जानता है कि वह जानवर एक हिरनी है। यह सोच कर राजा उस अंधे आदमी के पास जाता है और उस अंधे आदमी से कहता है। देखो मैं ये तो नहीं जानता कि तुम सच-मुच अंधे हो या नहीं लेकिन मैं तुमसे एक बात जानने आया हूँ। क्या तुम मेरे प्रश्न का सही-सही जवाब दोगे। इस पर अंधा व्यक्ति कहता है। हे राजन आप जो कुछ पूछना चाहते हैं मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपको बिल्कुल सच-सच जवाब दूगा। इस पर राजा कहता है देखो एक तो तुम कहते हो कि तुम अंधे हो और दूसरी तरफ तुमने यह बता दिया कि जिस जानवर का पीछा मैं कर रहा हूँ वह एक हिरनी है और तो और वह गर्भवती भी है। आखिर तुम्हें यह कैसे पता चला। तुम्हारे खेत में और भी तो जानवर आते होंगे और भी तो जानवर यहां से गुजरते होंगे। फिर तुमने यह कैसे अंदाजा लगाया। तभी वह अंधा व्यक्ति राजा से कहता है। तो उस बांध को बड़ी आसानी से लांग जाता। लेकिन वह हिरनी इस बांध को तोड़ कर भागी है और यदि वह इस बांध को चलांग लगाकर पार करने का प्रयास करती तो इससे उसके बच्चे को खत्रा होता। और इसी बात से मैंने यह पता लगा लिया कि वह पूरा दिन सुबह शाम यहीं पर बैठा रहता हूँ और मेरी सुनने की शक्ती बहुत तेज है। कि आदमी भले ही अंधा हो लेकिन ये तो बड़ा ज्यानी मालूम पड़ता है। इस आदमी से कुछ ना कुछ तो काम निकलवाना ही चाहिए। ये विचार लिये हुए राजा वहां से वापस अपने महल की ओर लौट जाता है। राज महल पहुँचते ही राजा उस अंधे व्यक्ती से कहता है। आप तो बड़े ज्यानी व्यक्ती है। आपको किसी भी बात का पता बड़ी आसानी से चल जाता है। आज मैंने आपको यहां पर इसलिए बुलाया है क्योंकि मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि मेरी पत्नी पतिवरता है या नहीं। इस पर वो अंधा व्यक्ती कहता है, हे राजन, ये कैसा प्रश्न हुआ। इस पर राजा कहता है, मैंने आपसे बिल्कुल उचित प्रश्न किया है, मुझे इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। इस पर वो अंधा व्यक्ती कहता है, हे राजन, ये सारी बातें जाने दीजिए, आपकी शादी को इतने साल बीच चुके हैं, और अब आप ये बात क्यों जानना चाहते हैं? आपके मन में ऐसे प्रश्न क्यों उठ रहे हैं? इस पर राजा जिद करते हुए कहता है, देखि यदि आप इस प्रश्न का उत्तर चाहते हैं, तो उसके लिए आपको मेरा एक काम करना होगा. राजा कहता है, बोलो मुझे क्या काम करना होगा? इस पर व्यक्ती कहता है, इसके लिए आपकी पत्नी को मेरे साथ कमरे में अकेले छोड़ना होगा. उस अंधे व्यक्ती की ये अब राजा की पतनी और अंधा आदमी एक कमरे में बंद हो चुके होते हैं, तभी वो अंधा आदमी राजा की पतनी से कहता है, मुझे आपको छूना है। राजा के पास पहुँचता है, और वह राजा से कहता है, हे राजन, आपकी पतनी पतिवरता नहीं है। पताईए, क्या आप पतिवरता हैं या नहीं? इस पर राणी कहती है, हे राजन, आप भले ही मुझे जान से मरवा दीजिए, लेकिन मैं पतिवरता नहीं हूँ। राजा यह बात सुनकर बहुत खुश हुआ, क्योंकि उस अंधे आदमी ने जो भी कहा था, वह बिल्कुल सच था। यह बात सुनकर तुरंत ही राजा उस आदमी के पास पहुँचता है, और आकर उस अंधे आदमी से कहता है, तुम्हें कैसे पता चला कि मेरी पत्नी पतिवरता नहीं है, इस पर वह अंधा आदमी कहता है, हे राजन, बड़ी सीधी सी बात है, मैंने तो आपकी पत्नी से बस इतना ही कहा था कि मुझे आपको चूना है, और इस बात पर वह इतना क्रोधित हो उठी कि उन्होंने गुसे में आकर मुझे लाद घूसों से पीटना शुरू कर दिया, और भला कोई और किसी और मर्द को कैसे चू सकती है, लेकिन उन्होंने न आव देखा न ताव, बस ल मेरे पूरे शरीर को छू लिया, अब आप ही बताईए, ऐसी स्त्री भला पतिवरता कैसे हो सकती है, इस पर राजा कहता है, तुम तो बड़े ज्यानी मालूम पढ़ते हो, अच्छा ठीक है, चलो तुम मेरे एक प्रश्न का और जवाब दो, यदि तुमने मुझे इस ऐ राजन, इस बात से आपका क्या लेना देना? आप किसी की भी उलाद हो, आखिर आप हैं तो इस राज्य के राजा, इसलिए इस प्रश्न को जाने दीजिए, लेकिन राजा कहता है, नहीं नहीं, मुझे इस प्रश्न का सही सही जवाब चाहिए, अन्य था, यह प्रश्न म मुझे हमेशा परेशान करता रहेगा. इसलिए मैं इसका सही सही जवाब जानना चाहता हूँ. यदि तुम इसका सही सही जवाब दे देते हो, तो तुम यहां से जा सकते हो. मैं तुम्हे नहीं रोकूंगा. इस पर वह अंधा आदमी कहता है. ए राजन इसके लिए तो मुझे आपके माँ के पास भी जाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है मैं आपको अभी अभी या बता सकता हूँ कि आप किस की ओलाद हैं लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप मुझसे एक वादा करें कि आप मुझे पर क्रोध नहीं करेंगे राजन ने कहा मैं तुम से वादा करता हूँ मैं तुम पर क्रोध नहीं करूँगा इसके बाद वह अंधा आदमी राजा से कहता है हे राजन आप है तो अपने ही पिता के पुत्र लेकिन आप पर एक कंजूस सेठ की छाया पड़ी हुई है ये सुन राजा बहुत क्रोधित हो उठा और वह तुरंत तलवार निकाल कर अपनी मां के पास जा पहुँचा वह वहाँ पर पहुँचने के बाद अपनी मां से कहता है मां मुझे सच सच बताईए क्या मैं अपने ही पिता का पुत्र हूँ या नहीं यदि आपने मुझे सही सही नहीं बताया तो वह यहीं पर अपने प्राण त्याग दूँगा मुझे बताओ क्या सच है इस पर उस राजा की मां कहती है बेटा तू है तो अपने ही पिता का पुत्र लेकिन तुम्हारे उपर एक कंजूस सेट की छाया पड़ी हुई है जब मैं एक बार नहाने के बाद अपना मुह आइने में देख रही थी तभी उस कांच के पीछे मुझे एक कंजूस सेट नजर आता है और उसी की छाया तुम पर पड़ चुकी है ये सुन राजा बहुत खुश हो जाता है और वह तुरंत दोड़ा दोड़ा वापस उस अंधे आदमी के पास पहुँचता है और उस अंधे आदमी से कहता है तुम्हें ये कैसे पता चला कि मुझे पर एक कंजूस सेट की छाया पड़ी हुई है इस पर वह आदमी कहता है हे राजन आपने मुझसे कई सारे सवाल पूछे जिनका जवाब मैंने आपको सही सही दिया है यदि कोई और राजा होता तो मुझे इसके बदले में धेरों सारे इनाम मिल चुके होते लेकिन अब तक आपने एक फूटी कौडी तक नहीं दी है इस बात से ही मैंने अंदाजा लगा लिया था कि आप बहुत कंजूस हो यह बात सुनकर राजा जोर जोर से हसने लगा और कहता है कि आप जो भी मांगेंगे वह मैं आपको अवश्य दूँगा लेकिन मुझे यह बताओ कि तुम्हें कैसे पता चल जाता है कि कौन सी बात सही है और कौन सी गलत तुम किसी भी बात का इतना सटीक और सही जवाब कैसे दे पाते हो इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन मैं तो वैसे ही अंधा हूँ यदि मेरी आँखें होती तो मैं किसी की भी मन की बातें बड़ी सरलता से जान लेता मन की एक भाशा होती है और ये भाशा मनुष्य के शरीर के व्यवहार के रूप में देखी जा सकती है उसकी आँखों से, उसके होटों से, उसके काम करने के तरीके से उसकी क्रियाओं से पता किया जा सकता है कि उसके मन में क्या चल रहा है उसके आधार पर हम किसी के भी मन की बातें जान सकते हैं लेकिन मैं तो अंधा हूँ, मैं देख नहीं सकता इसलिए मैं क्रियाओं से देखता हूँ यदि मुझे कोई बात जाननी हो, तो अगले आदमी को कुछ काम देना पड़ता है, जिस पर वह व्यक्ति किस प्रकार काम करता है, किस तरीके से इस काम को करता है, उसके आधार पर ही मैं यह पता कर पाता हूँ कि उसके मन में क्या चल रहा है, तब ही वह राजा कहता है, तो क उससे पहले आपको अपने उपर काम करना होगा, और वह काम है अपने मन को शांत करना, अपने मन को वर्तमान मिलाना होगा, जिसके लिए मैं आज आपको तीन तरीके बताने वाला हूँ, और ये तीनों ही तरीके बड़े ही आसान और सरल हैं, किन्तु हे राजन, उससे पहल आपको एक काम करना होगा, अपने मन को एकाग्र करना होगा, जब हम अपने मन को एकाग्र करते हैं, अपने मन को वर्तमान में लाते हैं, तो हम दूसरे के मन की बात जान सकते हैं, क्योंकि वह आदमी अभी भी अपने मन में वर्तमान में ही सोच रहा है, और हमें भी मन को वर् तभी हम उसके मन की बाते जान सकते हैं। यदि हम अतीत में हुई घटनाओं के बारे में सोच रहे हैं, तो वह जो अगला आद्मी वर्तमान में सोच रहा हैं। वर्तमान में अपने मन में बात कर रहा है। वह हम कैसे जान पाएंगे। क्योंकि हम तो अतीत की घटनाओं में डूबे हुए हैं, इसलिए किसी के भी मन की बात जानने के लिए, सबसे पहले हमें हमारे मन को एकाग्र करना होगा, उसे वर्तमान में लाना होगा, आगे वह व्यक्ति राजा से कहता है, हे राजन, जो तीन तरीके मैं आपको बताने वा किसी व्यक्ति से बात करते वक्त उसकी आँखों में देखना, उसकी आँखों पर ध्यान देना, जो सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आँखें बोलती नहीं, पर बहुत कुछ कह जाती हैं, यदि हम किसी व्यक्ति की आँखों के इशारों को समझना सीख जाएं, हम यह जान पाएंगे कि व्यक्ति के दिमाग में क्या चल रहा है, वो क्या सोच रहा है, और अभी वह क्या करने वाला है? मेरे पास आँखें नहीं हैं, लेकिन मैंने अपने गुरू से यह विद्या सीखी हैं, क्योंकि बहुत सालों पहले मेरे पास आँखें थी, और मैं उस वक्त के मन की बातें केवल उनकी आँखों से ही जान लेता था। इसलिए यदि आ भी दूसरों की मन की बातें जानना चाहते हैं तो आपको भी उनकी आँखों पर गौर करना चाहिए। कभी उपर तो कभी नीचे या कभी आसपास या फिर उसकी आँखें खुश नजर आ रही है या फिर आँखें निराश नजर आ रही है जैसे कि चोर होता है उसकी आँखों में जब हम देखते हैं तो हमें यह पता चलता है कि अगले आदमी ने कोई गलती की है ठीक उसी प्रकार जब हम किसी चालाक व्यक्ति की आँखों में देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि उसकी आँखों में एक भाशा होती है एक बहुत ही सीधा और आसान तरीका होता है यदि आपको ये पता लगाना है कि सामने वाला व्यक्ति आपसे जूट कह रहा है या फिर सही तो आपको उसकी आँखों पर ध्यान देना अतियावश्यक है यदि आपसे बात करते वक्त वह व्यक्ति अपनी आँखें यहां वहां घुमा रहा है उपर नीचे इधर उधर दाएं बाएं हर जगह देख रहा है तो इसका अर्थ यह हुआ कि वह उस बात से निकलने का कोई रास्ता ढूंड रहा है वो कोई जूट बना रहा है यदि सामने वाला व्यक्ति आपसे कोई जूट कहने का प्रयास कर रहा है तो वह आपसे नजर नहीं मिलाएगा वह यहाँ वहाँ देखेगा उपर नीचे देखेगा लेकिन वह आपकी आँखों में आँखें डाल कर कभी नहीं देख पाएगा क्योंकि उसे डर है कि यदि उसने आपकी आँखों में आँखें डाल कर देखी तो उसका जूट पकड़ा जाएगा और लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा और इसी प्रकार कुछ और भी भाशाएं होती है जब आप किसी की आँखों में आँखें डाल कर यह देखना शुरू कर देंगे कि उसके हाव-भाव क्या है ठीक उसी प्रकार चेहरे के हाव-भाव होते हैं जिससे हम मन की बातें बड़ी आसानी से समझ सकते हैं और इन्हें भी समझना बहुत जरूरी है कभी-कभी कोई व्यक्ति अपने चेहरे से जैसे आँख, होट और बहुत से कुछ अलग-अलग व्यभार करता है यदि आप किसी व्यक्ति के चेहरे में गौर करेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वह व्यक्ति निराश है जब व्यक्ति बहुत उदास है या फिर वह बहुत खुश है या फिर उसे कोई बहुत बड़ा दुख है वह अपने अंदर क्या महसूस कर रहा है ये सारी बातें हम उसके चेहरे के हाव भाव से पता कर सकते हैं फिर चाहे इनसान जुबान से कुछ बोले या ना बोले लेकिन आप उसके चेहरे से सब कुछ पता कर सकते हैं आगे व्यक्ति राजा से तीसरा तरीका बताते हुए कहता है, हे राजन, इसी प्रकार तीसरी भाशा भी है, अर्थात तीसरा तरीका भी है, और वह है हाथों के इशारे और शरीर का व्यवहार. मन की बात समझने के लिए हमें हाथ के इशारे और शरीर के व्यवहार को समझना बहुत आवश्यक है कोई व्यक्ति जब बात करता है तो आपने देखा होगा कि वो अपने हाथों को हिलाता रहता है अपने हाथों से इशारा करता रहता है बातों के साथ साथ अपना शरीर का जो व्यवहार है अर्थात बॉडी लैंग्वेज उसका भी पूरा उपयोग करता है जिससे हमें यह पता चल पाता है कि वह व्यक्ति हमारी बातों पर कितना ध्यान दे रहा है और उसके मन में क्या चल रहा है शरीर के व्यवहार को देखने के लिए उसके हाथ मटकाने शरीर मटकाने और चहरे पर बार बार हाथ लाने हाथों का एक दूसरे से मसलना ऐसी बहुत सी क्रियाएं होती हैं उस पर हमें ध्यान देना अतियावश्यक है मन की बात को समझने के लिए हमें शरीर के व्यवहार को भी समझना पड़ता है यदि हम इन तीन तरीकों को सही तरीके से ध्यान देकर इन तीन तरीकों को अच्छे से समझ लेते हैं तो हम बहुत जल्दी किसी भी व्यक्ति के मन की बातें बड़ी सरलता और सहजता से जान सकते हैं इसलिए यदि आपको किसी के मन की बातें जानी है तो आपको उसकी आँखों पर, उसके चेहरे पर, उसके शरीर के हाव भाव को और उसके हाथों को ध्यान पुर्वक देखना और समझना होगा जिससे आप यह समझ पाएंगे कि आखिरकार उसके मन में क्या चल रहा है और वह क्या सोच रहा है लेकिन उनसे पहले आपको अपने मन को एकाग्र करना होगा शांत करना होगा और अपने मन को वर्तमान में लाना होगा तभी आप उस व्यक्ति की इन सभी क्रियाओं पर ध्यान दे पाएंगे, उन्हें समझ पाएंगे अन्यथा, आप यदि अतीत की घटनाओं में व्यस्थ हैं, भविश्य की योजनाओं में व्यस्थ हैं तो आप उस व्यक्ति के हाव भाव पर कभी ध्यान ही नहीं पाएंगे और नहीं आप कभी यह समझ पाएंगे कि आखिर उस व्यक्ति के मन में क्या चल रहा है वो क्या सोच रहा है। क्योंकि उनका मन एकाग्र है शान्त है और यही कारण है कि वह आपके मन की बातें बड़ी सरलता से समझ जाते हैं। यदि आपने अब तक पूरी कहानी को सुना है तो मैं आपसे एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूँ। क्रिपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी ही ग्यान से भरपूर कहानियाओं लेकर आ सकूँ। नमो बुद्धाये। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ अगली वीडियो में।